आपकी गाड़ी के लिए फ्यूल की इंधन की क्या value है गाड़ी जितनी मर्जी मेंगी हो जाए इंजन उसका जितना पावरफुल हो जाए इंटिरियर पे जितना पैसा खर्च करते हैं लेकिन अगर उसमें इंधन ही नहीं है तो अब उस गाड़ी में इतना पैसा खर्च कियेगा या इतना high model गाड़ी होने का भी कोई फाइदा नहीं है ठीक इसी तरह से हमारे जीवन में मंगल की value है मंगल अगर अच्छे नहीं है तो मंगल समझी आपकी life का fuel है, मंगल का सही ना होना आपके जीवन की गाड़ी को आगे बढ़ने ही नहीं देता है खराब मंगल वाले लोग करजे में फस्ते चले जाते हैं, खराब मंगल वाले लोग अपने business से, अपने नौकरी से, काम से कभी पैसे का फाइदा नहीं ले पाते हैं, खराब मंगल वाले लोगों की family life जो है, वो disturb रहती है, और सबसे बड़ी बात क्या है उनकी nature में कुछ इस तरह की चीज़ें आ जाती हैं, कि लोग उनके साथ जुड़ना ही पसंद नहीं करते, ये लोगों को रिपल से साबित हो जाते हैं लोगों के लिए, यानि इनका जो स्वामाजिक सर्कल है, वो ही नहीं बढ़ पाता है मंगल इस तरह से कई अन्य चीज़ों को कंट्रोल करता है, जो आज के वीडियो में मैं डेटेल से आप से चर्चा करूंगा, और अगर ऐसी चीज़ें आपके साथ हो रही हैं, तो उसके सब्सक्राइब करिए, और हाँ, बेल बटन दबाना न भूलिएगा, दोस्तों मंगल जो है ना, ये सबसे पहले तो आपकी नेचर को कंट्रोल करेंगे, उस नेचर कितरू आपको फाइदे कराएंगे, या उसी नेचर को खराब करके आपको नुकसान करवाएंगे, इसके बाद इस मंगल का प्रभाव आना शुरू होता है, आपके व्यपार पे या आपकी नौकरी पे, यानि आपके मनी मैटर्स पे, मनी मैटर्स को खराब करने के बाद ये खराब मंगल जो है आगे बढ़के सेहत को पकड़ते हैं, सेहत को खराब करने के बाद, अब जो एंड रिजल्ट आता है इस मंगल का वो आता है, इंसान की कुंडली में एक ऐसा दोशोत्पन कर देते हैं, जिसकी वज़ा से अगली पीडी तक भी सफर होना शुरू हो जाती है, किस तरह से मैं बताता हूँ, नेचर में सबसे पहले ये मंगल क्या करते हैं, इंसान को या तो बहुत गुसे वाला बना देंगी या बहुत इरिशालू यानि जैलस बना देंगी, जो अच्छे मंगल वाले लोग है ना, उनके पील करना, किसी क्या कुछ अच्छा हो जाए, खराब मंगल वाले लोग उनसे बोलचाली बंद कर देते हैं, ये मंगल के खराब होने की निशानी है, ऐसे लोग अगर आपके आसपास होना तो एवाइड करिए, अगर आप खुद ऐसे हैं, तो अपने आपको सुधारने की कोशिश करिए, सबसे बड़ा उपाय जो होता है ना, अभ्यास होता है, आपको अगर अपनी कमी पता चल जाती है ना, और अभ्यास के द्वारा आप उसको सुधारने की कोशिश करते हैं यकीन मानिए आपको किसी उपाई की जुरूरत ही नहीं पड़ेगी तो खराब मंगल वाले लोगों की ये जो निशानी है इसके अलावा एक एक ये निशानी है कि ये लोग जो है ना इन भी patience लेवल बहुत कम हो जाता है इनको तुरंत result चाहिए कभी भी कोई ऐसा काम जिसमें कुछ वेट करने की जुरूरत हो कुछ सबर रखने की जुरूरत हो खराब मंगल वालों को जचेगा ही नहीं वो हर बात पे जो है जीवन को 2020 मैच की तरह समझते हैं कि अभी जो काम किया उसका result आना चाहिए पेशेंस वाले काम इनके लिए बने ही नहीं है तो अगर आप अपने आसपास ऐसी चीज़े दिखने हैं तो समझ जाएगा कि आप खराब मंगल वालों से डील कर रहे हैं खराब मंगल वाले स्वभाव की एक अन्य निशानी होती है कि ये लोग जो है ना ये चाहे घर में छोटे भी हो ये बड़े बनने की कोशिश करेंगे हर बात पर उमीद करेंगे कि इनसे सला ली जाए हर बात पर ये लोग कहेंगे कि इनसे पूछ के चला जाए दरसल हमें जो घर में भी इजद मिलती है या समाज में मिलती है न वो सीधी प्रोपोशनल होगा कि हम जिम्मेदारियां कितनी लेते हैं ये लोग जिम्मेदारी लेनी पसंदने करेंगे लेकिन उल्टे उमीद करेंगे कि जीवन में हर चीज जो है इनसे पूछ के की जाए कई लोग बिल्डर के पास पैसे फसवा देते हैं कई लोग जो हैं गलत जगा पे गलत प्रॉपर्टी कमोडिटी शियर यह ऐसी जगा पे पैसे फस़ा देते हैं जहां से उनकी रिकवरी जो है डे बाए डे मुश्किल होती चली जाती है धनका अटकना खराब मंगल की बहुत इसना धस्ता चला जाता है कि अब उस इंसान के recovery जो है न उसको नजर आने ही बंद हो जाती है ये खराब मंगल की one of the biggest signs यानि सबसे बड़ी निशानियों में से एक है profession में खराब मंगल के और इनने निशानी क्या है कि ये इनसान जो है इसकी timing बड़ी खराब हो जाती है खराब समय पे ऐसे फैसले ले लेता है जो उसको नहीं लेने चाहिए थे यानि गलत जगा पे investment या वेपार या नौकरी में गलत समय पे गलत फैसले ले लेना ये लोग जो होते हैं बिलकुल गलत समय पे आके कुछ खुननस में आके नौकरी छोड़ देते हैं बाद में उनको वैसी या उससे अच्छी नौकरी मिलती ही नहीं है वेपार में ये लोग कुछ ऐसी investment कर देते हैं कुछ ऐसा product ले आते हैं जिसकी वज़े से इनके कामकारोबार जो है बंद होने की इकगार तक पर आ जाते हैं यही मंगल जब खराब होते हैं तो ये personal life को बहुत spoil कर देते हैं खराब मंगल वाले लोगों की भाईयों से नहीं बनेगी जिन लोगों की भी अपने भाईयों से किसी तरह की अनबन है न चाहे वो उनके भाई की तरफ से भी हो आपके intent clear है भाई की तरफ से भी दिक्कत है न तो भी मंगल आप ही के खराब है जीवन साती से लगातार लड़ाई जगडे रहना जीवन साती की वजए से परिवार में मन मुटाव रहना ये खराब मंगल की परिवारिक निशानियों में से एक है आपके जीवन साती आपको ऐसे मिल जाएंगे जो एक दम से बॉस करेक्टर के बनने की कोशिश करेंगे आपके उपर हावी रहने की कोशिश करेंगे किसी भी विवाद को वो बात चीत से तो समाधान करेंगे यह नहीं लड़े बिना घर में किसी भी बात का समाधान नहीं होगा दिन ते ओहार हो आपके घर में लड़ाईयां होती है तो ये खराब मंगल की एक बहुत बड़ी निशानी है इसका मतलब है कि अब मंगल का बुरा प्रभाव जो है यह आपके परिवार तक आ चुका है अभी आप देख रहे हैं किस तरह से मंगल आपकी नेचर से शुरू होके व्यपार तक ट्रेवल करके आपके परिवार तक आ चुका है ये मंगल अगर यहां तक पहुँच रहे हैं तो यकीन मानिए कि अब इस मंगल का इलाज तुरंत करना होगा नहीं तो ये मंगल का जो जहर है ये अगली जनरेशन तक जा सकता है यानि आपके DNA तक आ सकता है जी हां रगों में जितना खून दोड़ता है इसके कारक सीधे सीधे मंगल है अब ठीक है मंगल को चलाने के लिए अन्ने ग्रहों की ताकत हमें चाहिए लेकिन खराब मंगल जो है न बलड की इंफेक्शन दे देंगे मसल्स की इंफेक्शन दे देंगे जो लंबी चलने वाली बीमारिया है जो कई बार कभी ठीक नहीं होती है इसके भी कारक मंगल रहते हैं यानि अब मंगल शरीर तक पहुँचने की कोशिश कर रहे है मंगल को सही करना है न तो सबसे पहले जानिए कि मंगल को सही करने के लिए करना क्या होगा मंगल को सही करने के लिए सूरज, गुरू और चंदर्मा इन तीनों एनर्जी का साथ हमें चाहिए ही चाहिए अब देखे, मंगल अगर भाई है, आप उधारें लीजिए, भाई से लड़ाई हो गई, तो घर के बड़े बज़ुर्ग जो हैं, वही इंटर्वेंट करेंगे न, वही आपको अपने भाई से समझोता करने के लिए कहेंगी, तो जो घर के बड़े बज़ुर्ग हैं, वो ब् पड़ेगी, चंद्रमा के उपाई होते हैं, चांदी को पहन के रखना, सूरज का एक बहुत बढ़िया उपाई है, एक कौपर का तांबे का कड़ा पहन के रखना, और ब्रहस्पती का उपाई है, केसर का तिलख, डिली माथे पे लगाना, आपको मंगल की मेने अभी तक ज शुरू हो जाएंगी, पर्टिकुलरली मंगल को सही करने के लिए, स्क्वेर चांदी का टुकडा, इसको हमेशा पॉकेट में रखिए, इसका भेद क्या है, इसका मर्म क्या है, चांदी चंद्रमा होती है, और हर जो स्क्वेर एक शेप होती है, ये एक अच्छे मंगल की न निरंतर धर्मस्थान किसी मंदिर गुरू द्वारे में दोनेट करके आईए, इससे भी आपके जो मंगल हैं, आपकी फेवर में होते हैं, अब अगर सेहत की खराबियां हो रही हैं ना मंगल की वज़े से जो मैंने बताई हैं, या करजे पे करजा चड़ता जा रहा है, तो आग, आग पे पकाया हुआ मंगल, जैसे के बताशे या गुड की रिवडियां, इनको चलते हुए पानी में प्रवाह करें, निरनियमे तंतर आलमी तवार के दिन या मंगलवार के दिन, ये मंगल को सही करने में आपकी बहुत सहायता करती हैं चीज़ें, इसके अलावा द इसको बड़ा किया जाए, नीम का पेड जितना ग्रोह होता जाएगा, आपके खराब मंगल की निशानिया उतनी ही आपके कंट्रोल में आती चली जाएंगे, और उसके अलावा सूरज, चंद्रमा और ब्रहसपति, इन तीनों की धातूं का एक छला, एक रिंग बनवाई है यानि तीन धातूं की रिंग, इस तीन धातूं की रिंग में तीनों की धातूं की मात्रा जो है ये बराबर क्वांटिटी में हो, इसको लेके अपने राइट हैंड की रिंग फिंगर में ये त्रिधातू चला जो है इसको पहन के रखिए, यकीन मानिये इन उपायों के बा आपके अंदर खराब मंगल की निशानिया हैं, तो कौन आपकी आके सही करवाएगा, कोई नहीं करवाएगा, आपको खुद ही करनी होगी, आपको लगता है बिना बाद के आप जैलिस फिल करते हैं, उसको रोकिए, इससे किसी का नहीं, आपका मंगल सही होने जा रहा है, आपको लगता है कि आप किसी भी विवाद में सुनने की बज़ाएग कहना ज्यादा पसंद कर रहे हैं, तो सुनने के आदर डालीए, इससे आपके मंगल सही होगे, खराब वानी का होना, यह मंगल खराब की बहुत बड़ी निशानी है अब वानी का खराब होना, आप खुद आपके से ज्यादा evaluate कोई नहीं कर सकता है अपनी खराब वानी को आप खुद evaluate करिए जितना बुरे वचन बोलेंगे मंगल उतने ज्यादा आपके खराब रहेंगे भाईयों से जगड़ा है तो unconditionally माफी दीजिए भाईयों से जगड़ा खत्म करिए इससे जो आपके मंगल सही होगे आपके जीवन को एक नई दिशा देंगे इसके अलावा जीवन साती से एक अच्छा तालमिल बिठा के रखना और घर में ग्रहस्ती को जो है ना इसको एक बहुत अच्छा बैलेंस बना के रखना अपने अंदर लेट गो को डिवैलप करना ये भी मंगल को सही करने का एक बहुत बड़ा भ्यास है तो अगर आप आज के वीडियो में बताई ये चीज़ें कर लेते हैं मैं आपको गैरंटी देता हूँ कि मंगल से आई हुई परेशानिया आपको जीवन में कभी दुख नहीं देंगी आप जीवन में आपकी जो गाड़ी का फ्यूल है ना जीवन की गाड़ी का इतना प्योर रहेगा कि आपकी गाड़ी इतनी सरपट दोड़ेगी जितनी शायद आपने सोच भी नहीं रखी होगी तो दोस्तो आज का वीडियो यहीं तक था ये जानकर ये आपको कैसी लगी कोमेंट्स में बताईएगा अन्य किस विशे पर आप वीडियो चाहते हैं कोमेंट्स में मुझे ये भी बताईएगा चलिए मिलते हैं एक नई विशे एक नई वीडियो के साथ अपना खूब ध्यान रखिएगा नमस्कार